नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चनल में और दोस्तों आप कैसे हैं उम्मीद करता हूँ कि आप अच्छे से ही होंगे दोस्तों आप जहां भी रहें स्वस्त रहें मस्त रहें और अपने काम में ब्यास्त रहें दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे यंत्र के बारे में बताने जा रहा हूँ आप दुनिया में कहीं भी जाए और इस यंत्र को सिर्फ अपने पास रखिए तो दोस्तो इस यंत्र को अपने पास रखने से आपके बिगड़े काम तो बनेंगे ही लेकिन साथ साथ आपका दुनिया में यस और मान सम्मान भी बढ़ेगा तो दोस्तों वीडियो को सुरू करने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रोकेश्ट है आप मेरे चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सस्क्राइब कर लें और आपको अगर हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी न भूलें तो दोस्तों चलते हैं वीडियो को सुरू करते हैं आज मैं आपको जिस यंत्र के बारे में बताने जा रहा हूँ वह यंत्र एक सो पचास साल पुराना है दोस्तों सुरू सुरू में जब मैं अपने गुरू जी के पास में इस तांत्रिक बिद्या को सीखने गया था तो सर पिर्थम मेरे गुरू जी ने इस यंत्र के बारे में मुझे पूरी सच्चाई बताई थी दोस्तों मेरे गुरुजी के पास में 150 साल पुराना एक बहुती बड़ा एक प्राचीन ग्रंथ था जिसका नाम था यंत्र बिद्या के चमतकार तो दोस्तो उसी गिरंथ से और इस यंत्र को निकाला गया है तो दोस्तो यह यंत्र बहुत ही चमतकारिक और बहुत ही पावरफुल है इस यंत्र का मैंने अपने जीवन में कई बार प्रियू किया है और जिस कार के लिए मैंने इसका प्रियू किया है वह है मेरा कार शफल हु भी बताँगा दोस्तों आप श्यंत्र को देख रहे हैं कि यह इन्त्र ऑफ और एक पुद्ध paper वीडियो में बताया है गोड़ेरी जादू टोन गीक्राह करे आती जोस्तों यत्र मन्त्र ऑथति है जिसमें नंबर और अच्छरों का खेर होता है और दोस्तों एक मंत्र क्रिया होती है जिसके जरिये से हम किसी भी देव सक्ति को बोलाते हैं दोस्तों और तीसरा तंत्र विद्या होती है जिसे हम टोट का बोलते हैं तो दोस्तों यह तीनों विद्या के जरिया से जादू टोना किया जाता है तो दोस्तों इस यंत्र को मैं आपको वीडियो में साब तरीके से दिखा दूँगा और इस यंत्र को आप किसी भोज पत्र पर लाल पैन से या मा कर से आप इसे लिख लें और लिख करके दोस्तों आप इसे अपनी जेब में रख लें इसे जहां भी जाएं आप दुनिया में कहीं भी जाएं दोस्तों आप इस यंत्र को अपने पास रखिए इसे अपने पास रखने से दोस्तो आपके सारे बिगड़े काम बन जाएंगे चाहे वो धंदे रोजगार का हो चाहे वो नौकरी परिछा का हो चाहे आपका विभाव साधी का हो दोस्तो जिन महलाओं को गर्व धारन करने में बहुती परिशानी आती है उनका गर्व बार बार गिर जाता है तो दोस्तो ऐसी महलाओं भी अपने परस में रख सकती है दोस्तो ये बहुती चमतकारी और बहुती प्रभाबसाली है आप इस यंत्र का लाब जरूर उठाएं दोस्तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो फिलीज वीडियो को लाइक करें और चैनल को सबस्क्राइब करें फिर मिलते हैं कि नई वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार